Vikram betaal ki kahani भाग 19, बेताल पच्चीसी की कहानी है। दोस्तों चलिए हम लोग शुरू करते हैं कहानी। आप सुन रहे हैं Sahil education point पर Vikram betaal ki kahani. कई कहानी सुनाने के बाद एक बार फिर राजा विक्रमादित्य बेताल को पेड़ से उतारकर योगी के पास ले जाने के लिए आगे बढ़ते हैं। आज के कहानी का जो नाम है, जो बेताल कहानी सुना रहा है, उसका शीर्षक है पिंडदान का अधिकारी कौन। पिंडदान का अधिकारी कौन, यह Vikram betaal ki kahani का 19वीं भाग है। बकरोलक नगर का राजा सूर्यप्रभा, जिसके कोई संतान नहीं थी, उसी समय दूसरी नगरी में धनपाल साहूकार भी रहता था, जिसकी पत्नी का नाम हिरणवती था। साहूकार को एक धनवती नामक पुत्री भी थी। जब धनवती बड़ी हुई तो धनपाल की मृत्यु हो गई और रिश्तेदार उसका सारा धन ले गए। हिरणवती ने अपनी पुत्री के साथ रात के समय नगर छोड़कर निकल जाते हैं। रास्ते में उनको एक सूली पर चोर लटका हुआ मिला। वह मरा नहीं था, लेकिन उसने हिरणवती को देखकर अपना परिचय दिया और कहा, मैं तुम्हें एक हजार स्वर्ण मुद्राएं दूंगा, तुम अपनी पुत्री का विवाह मेरे साथ कर दो। हिरणवती ने कहा, तुम्हारी मृत्यु होने वाली है। चोर बोला, मेरा कोई पुत्र नहीं है और बिना पुत्र के मेरी सदगति नहीं होगी। यदि मेरी आज्ञा से और किसी से भी इसके पुत्र हो जाएगा तो मुझे मेरी सदगति हो जाएगी। हिरणवती ने लालच में आकर उसकी बात मान ली और धनवती का विवाह उसके साथ कर दिया। चोर ने कहा, इस बरगद के पेड़ के नीचे हजार स्वर्ण मुद्राएं गड़ी है, उनको ले लेना और मेरे प्राण निकलने पर मेरा अंतिम संस्कार करके तुम अपने नगर वापस चली जाना। इतना कहकर चोर मर जाता है। हिरणवती ने जब जमीन खोदी तो वहां सोने की मोहरें निकली, जिसके पश्चात उन्होंने चोर का अंतिम संस्कार किया और अपने नगर वापस लौट आए। उसी नगर में वसुदत्त नामक का एक गुरु था, जिसके मन स्वामी शिष्य था। वह शिष्य एक नगर वधू से प्रेम करता था। वैश्या उससे पाँच सौ अशर्फियाँ मांगती थी, वह कहाँ से लेकर आता। संजोग से धनवती ने मन स्वामी को देखा और वह उससे प्रेम करने लगी।
उसने अपनी दासी को उसके पास भेजा तो मनस्वामी कहता है, मुझे पाँच सौ असरफिया मिल जाए तो मैं एक रात धनवती के साथ रह सकता हूँ। हिरणवती राजी हो गई। उसने स्वामी को पाँच सौ असरफिया दी। बाद में धनवती को पुत्र हुआ। उसी रात शिव जी ने उन्हें सपने में दर्शन देकर कहा, तुम इस बालक को हजार स्वर्ण मुद्राओं के साथ राजमहल के दरवाजे पर रखाओ। जिसके पश्चात धनवती ने ऐसा ही किया। उधर शिव जी ने राजा के सपने में दर्शन देकर कहा, तुम्हारे दरवाजे पर किसी ने धन के साथ एक लड़का रखा है, तुम उसे ग्रहण करो। राजा ने अपने नौकरों को भेजा और बालक और राशियों को मंगवा लिया। बालक का नाम राजा चंद्र चंद्रप्रभ रखा। जब वह लड़का बड़ा हुआ तो राजा चंद्रप्रभ को राज्य का संचालन सौंप कर काशी चला गया और कुछ दिनों के पश्चात मर गया। पिता के ऋण से उऋण होने के लिए चंद्रप्रभ तीर्थ यात्रा करने निकला। जब घूमते घूमते गया कूप पहुंचा और पिंडदान किया तो उनमें से तीन हाथ एक साथ निकले। तो हैरान चंद्रप्रभ ने ब्राह्मणों से पूछा कि मैं किसको पिंडदान करूं? उन्होंने कहा कि लोहे की कील वाला चोर का है, पवित्र ब्राह्मण का है और अंगूठी वाला राजा का। अब आप तय करो कि किसको देना है। इतना कहानी सुनाकर बेताल बोला, राजन तुम बताओ कि किसको पिंडदान देना चाहिए? राजा ने कहा, चोर को, क्योंकि वह उसी का पुत्र है। मनस्वामी इसलिए नहीं हो सकता कि वह एक रात के लिए पैसे से खरीदा हुआ था। राजा भी उसका पिता नहीं है, क्योंकि उसको बालक को पालने के लिए धन मिल गया था, इसलिए चोर ही पिंडदान का अधिकारी है। राजा का जवाब सुनकर बेताल खुश हुआ और हंसते हुए बोला, राजन तुमने मुंह खोला, अब मैं चला, और वापस पेड़ पर जाकर लटक गया। इसके पश्चात राजा Vikram betaal को पेड़ से नीचे उतारकर नगर को चलते हैं। रास्ते में फिर से बेताल राजा विक्रम को एक नई कहानी सुनाता है। तो आज की Vikram betaal ki kahani में इतना ही। फिर मिलते हैं नई कहानी के साथ। सुनते रहिए Sahil education point पर Vikram betaal ki kahaniyan. दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? कहानी को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे। तब।